हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको रहीम दास जी का एक दोहा पढ़ा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको मेरे चैनल पर रहीम दास जी के बहुत सारे दोहे मिल जाएंगे, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। रहिमन कठिन चितान ते, चिंता को चित चेत, चिता दहती निर्जीव को, चिंता जीव समेत। सबसे पहले मैं आपको दोहे के कठिन शब्द बता देती हूँ, देख लीजिए। चितान का मतलब होता है चिता, मतलब लकड़ियों का ढेर जिस पर मरे हुए व्यक्ति को जलाया जाता है, जिस पर डेड बॉडी को जलाया जाता है। चित का मतलब होता है मन और दहती मतलब जलाती है। तो पहले मैं दोहे का आपको सरल अर्थ बताऊंगी और उसके बाद भावार्थ बताऊंगी। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो रहीम दास जी ने इस दोहे के माध्यम से हमें सीख दी है कि हमें चिंता नहीं करनी चाहिए, हमें टेंशन नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो चिंता होती है वो चिता से भी अधिक विनाशकारी होती है। इसीलिए चिंता को छोड़कर हमें हमारे मन पर नियंत्रण करना चाहिए, हमें समस्या के हल पर सोचना चाहिए, ना कि चिंता के बारे में सोचना चाहिए। अब इसका आप सरल अर्थ देखिए। रहिमन कठिन चितान ते, चिंता को चित चेत। रहिमन मतलब रहीमदास जी, कठिन चितान ते का मतलब है चिता से भी, चिता से भी कठिन चिंता को छोड़ देना चाहिए। अब यहाँ पर रहीमदास जी कह रहे हैं कि चिता से भी कठिन चिंताओं का चिंतन छोड़ देना चाहिए। और चित चेत का मतलब है यहाँ पर कि चित मतलब मन पर, कि हमें अपने मन को चेतना चाहिए। इसका मतलब है कि हमें हमारे मन पर नियंत्रण करना चाहिए, हमें चिंताओं के बारे में नहीं सोचना चाहिए, बल्कि हमें हमारे मन पर नियंत्रण करना चाहिए। आगे देखिए, चिता दहती निर्जीव को, कि जो चिता होती है, दहती यानी जलाती है, निर्जीव को मतलब मरे हुए व्यक्ति को, कि जो चिता होती है वो तो डेड बॉडी को जलाती है, मरे हुए व्यक्ति को जलाती है, लेकिन चिंता जीव समेत, लेकिन जो चिंता होती है, जीव का मतलब प्राणों के समेत यानी साथ, कि वो तो प्राणों के साथ ही हमें जला देती है। इसका मतलब है कि जो चिंता होती है वो जीवित व्यक्ति को ही जला देती है। ठीक है, अब इसका आप भावार्थ देखिए। रहीमदास जी कहते हैं कि जीवन में आई कठिन चिंताओं का चिंतन छोड़ दीजिए, चिंता चिंता को छोड़कर मन पर नियंत्रण करना चाहिए, क्योंकि चिता तो मरे हुए व्यक्ति को जलाती है, किंतु चिंता जीवित प्राणी को प्राण होते हुए भी जला देती है। चिंता से जीवित मनुष्य भी मरे हुए के समान हो जाता है, अतः हमें चिंता नहीं करनी चाहिए। आशा करती हूँ आपको ये दोहा समझ में आ गया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।